आपके शरीर में अलग-अलग हिस्सों में हड्डी बढ़ सकती है, इसे हम कहते हैं बोनी स्पुर। आपने देखा होगा बहुत बार यहाँ पे हड्डी बढ़ जाती है, या फिर कुछ लोगों के एड़ी की हड्डी बढ़ जाती है, कंधों पे हड्डी बढ़ जाती है, गर्दन में रीढ़ की हड्डी, या कभी-कभी घुटनों के अंदर भी आपको डॉक्टर बताते हैं कि आपकी हड्डी बढ़ गई है। इसे हम osteophytes भी कहते हैं, यानी कि बोनी स्पुर, हड्डी का वहाँ पे बढ़ जाना। ये क्यों होता है, क्या इसमें इलाज करना चाहिए, क्या बिना ऑपरेशन इसे ठीक किया जा सकता है? यही आज का विषय है और यही आज हम समझने वाले हैं। नमस्कार, मैं डॉक्टर शीतल टोंगसे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ मेरे इस युट्यूब चैनल पर। हेल्थ से रिलेटेड मैं काफ़ी अच्छे अच्छे व्हिडिओज डालते रहता हूँ। अगर आपने अभी तक डॉक्टर टोंगसे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन को हिट कीजिए और इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर कीजिए। और क्या आपके सवाल है, ये वीडियो आपको कैसा लगा, आप और कौन से सब्जेक्ट्स पे मुझसे वीडियो चाहते हैं वो भी कमेंट में मुझे बताइए। अगर आपके शरीर में हड्डी बढ़ जाए कहीं पे भी तो क्या इसमें लक्षण दिखेंगे? सबसे पहले तो दर्द होगा, जिस जगह पे भी हड्डी बढ़ी है वहाँ पे पेन महसूस होगा। आपके अगर रीढ़ की हड्डी बढ़ी है, पैर की हड्डी बढ़ी है तो वहाँ पे आपको दर्द महसूस होगा। दूसरा लक्षण इसमें जो होता है वो होता है जो भी प्रभावित जॉइंट है उसे मोड़ने में आपको तकलीफ होगी, अकड़न सी महसूस होगी। अगर आप डॉक्टर के पास जाते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल आपके घुटने में तकलीफ है और एक्सरे निकालने के बाद में डॉक्टर्स आपको कहते हैं कि osteophytes वहाँ पे उनको दिखे हैं, यानी कि हड्डी थोड़ी सी बढ़ गई है, तो क्या होगा, आप जब घुटना फोल्ड करने जाएंगे, ये देखिए ये आपको यहाँ पे समझ में आएगा, जब आप घुटना फोल्ड करने जाएंगे तो वहाँ पे दर्द हो सकता है, तकलीफ हो सकती है, आपके मांसपेशियों में ऐंठन सी महसूस हो सकती है, आपको चलने में भी मुश्किल हो सकता है, तकलीफ हो सकती है, दर्द हो सकता है। अब इसमें क्या होता है, कभी-कभी ये जो बढ़ा हुआ हिस्सा है ये टूट जाता है और टूट कर जॉइंट में फंस जाता है, इसकी वजह से भी आपको अकड़न या चलने में दिक्कत हो सकती है। उसी तरह से अगर आपकी रीढ़ की हड्डी बढ़ जाए तो इससे क्या होगा, आपके नसों के दबने की वजह से आपके बाजुओं में या फिर टांगों में कमजोरी हो सकती है, कमजोरी आपको महसूस हो सकती है, या झंझनाहट के जैसा चींटियां चलना हम जिसे कहते हैं, इस तरह से भी आपको महसूस हो सकता है। क्यों ऐसा होता है, क्यों आपके शरीर में ऐसी हड्डी बढ़ जाती है, इसका कारण क्या है, आइए समझते हैं। देखिए, पहला कारण है अगर जॉइंट पर चोट लगती है, किसी भी तरह से अगर आपको चोट लगती है तो क्या होगा, एक तरह से हम इसे ऐसा समझेंगे कि आपके बॉडी का ये रिफ्लेक्स है, उस जगह पर ग्रोथ होने लगती है ताकि आपके बॉडी को और तकलीफ ना हो, वहाँ पे हड्डी बढ़ जाती है। दूसरा कारण होता है अगर आप ज़्यादा उपयोग करते हैं आपके हड्डियों का, कैसे करेंगे, बहुत लंबे समय तक अगर आप चलते रहते हैं, भागने का आपका काम है, या फिर जो लोग डांस सीखते हैं, डांस करते हैं, काफ़ी देर तक परफॉर्म करते हैं, उसमें क्या होता है, बहुत देर तक प्रेशर आपके हड्डी के ऊपर बना रहता है, इसमें भी वहाँ पे हड्डी बढ़ सकती है। तीसरा कारण होता है बढ़ती हुई उम्र के साथ साथ आपके बोन्स में भी चेंजेस होने लगते हैं।
और एक कारण इसमें होता है, अगर अनुवंशिकता है आपके फैमिली में, पेरेंट्स को अगर ये तकलीफ है तो हो सकता है आपको भी ये तकलीफ हो। रीढ़ की हड्डी का सिकुड़ना भी एक कारण है। उसी तरह से एक बीमारी है जिसे हम कहते हैं रूमेटॉइड अर्थराइटिस या फिर गठिया हम बोलते हैं। इस वात में भी जो नुकसान आपके शरीर में होता है उसमें भी इस तरह की गांठें बढ़ जाती है। काफ़ी पेशेंट्स को आपने देखा होगा, यहाँ पे थोड़ा सा हार्डनेस आपको दिखता है या हड्डी बड़ी हुई सी दिखती है, यहाँ पे आपको दिखने लगता है। इस तरह के लक्षण ऐसे पेशेंट्स में दिखते हैं। रीढ़ की हड्डी क्यों बढ़ जाती है, इसके क्या कारण है, ये तो आपको समझ में आ गया। अब ज़रूरी होता है इसके बचाव और ट्रीटमेंट को समझना। यहाँ पे मैं आपको सजेस्ट करूँगा आप होम्योपैथी लीजिए, आपका ऑपरेशन टल सकता है। मेरे पास ऐसे काफ़ी पेशेंट्स हैं जिनकी एड़ी की हड्डी बढ़ी हुई थी, जिनको ऑपरेशन के लिए बोला था और होम्योपैथी की ट्रीटमेंट के बाद वो पूरी तरह से ठीक हो गए। डेफिनेटली इसमें कुछ प्रिकॉशंस लेना भी ज़रूरी है। अगर आपकी एड़ी की हड्डी बढ़ी हुई है तो आप उससे रिलेटेड मेरा ये स्पेशल वीडियो है, ये ज़रूर देखिए। इसमें मैंने कुछ उपाय भी बताए हैं। तो आपको होम्योपैथी की दवाई लेना है, अच्छे डॉक्टर को आप दिखा सकते हैं, आप मुझसे भी कंसल्टिंग कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर मैंने नीचे दिया है। लेकिन याद रखिए, खुद के दिल से कोई दवाई नहीं लेना है। आप डॉक्टर को दिखाएंगे तो वो खुद आपके लक्षणों को समझ के, आपकी बीमारी को समझ के, बीमारी की इंटेंसिटी को समझ के, आपके बाकी के सिम्टम्स को देख के फिर आपको सही ट्रीटमेंट करेंगे, जिससे आप पूरी तरह से ठीक हो सकते हैं। उसी के साथ कुछ बचाव की चीज़ें समझते हैं। अपनी हड्डियों को सुरक्षित बनाए रखने के लिए कैल्शियम और विटामिन डी की भरपूर मात्रा आपने लेनी चाहिए। किन चीज़ों में कैल्शियम ज़्यादा होता है, किन चीज़ों में विटामिन डी ज़्यादा होता है, मेरे अलग से वीडियोज़ है, आप ज़रूर देखिए। अगर आपकी एड़ी की हड्डी बड़ी है तो आपने सही साइज़ के जूते पहनना चाहिए, उसके अंदर सिलिकॉन का पैड होना बहुत ज़रूरी है। और एक चीज़ आपने करना है, आपने पैदल चलना या सीढ़ी चढ़ने जैसे जो काम है ये नियमित रोज़ करना है। और एक बात इस पर इम्पैक्ट करती है वो है आपका वेट, और इसीलिए वेट को भी आपको संतुलित रखना है। आप जब बैठेंगे तो प्रॉपर पोस्चर, प्रॉपर पोजीशनिंग होना बहुत इंपॉर्टेंट है। ध्यान रखिए, अगर स्वेलिंग दिखती है आपको, तकलीफ होती है, एक्यूट पेन है, तो आप बर्फ़ से सिकाई कर सकते हैं, इससे आपकी सूजन कम हो सकती है। लेकिन संपूर्ण ट्रीटमेंट अगर करना है तो कारण को समझ के सही होम्योपैथिक मेडिसिन अगर आप लेते हैं तो पूरी तरह से इससे ठीक हो सकते हैं, बिना सर्जरी के भी आप दुरुस्त हो सकते हैं। सो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।